जैहन दोस्तों जैहन बच्चों भुगोल की क्लास में आपका स्वागत है जब हम मानव भुगोल की बात करते हैं तो हम उसके अंतरगत मानव याने जनसंख्या के बारे में पढ़ते हैं लोगों के वैवशाय यानि उनके कारेओं के बारे में उनकी गतिवीदियों के बारे में पढ़ते हैं तो क्योंने हम लगे हाथ मानव जहां पर रहता है उसके बारे में भी तो जान ले क्योंकि मानव बुगोल का मूल आधार ये भी है भी मानव कहां रहता है मानव अपनी सुरक्षा के लिए मानव अपनी चीजों के भंडारन के लिए मानव अपने धार में एक सांस्कृतिक जो कार्य है उनको संपन करने के लिए कहां रहता है वो अपने घर पे रहता है उसके लिए वो मकान बनाता है तो उन मकान के समूह को ही मकानों के समूह को ही कहा जाता है मानव बस्ती human settlements कहा जाता है तो मकानों का यानि घरों का जो समूह है है उसे बस्ती कहा जाता है या आप ये कह सकते हो बिस्थाई बसा हुआ जो स्थान है पर्मानेंट रूप से जो बसा हुआ स्थान है उसे मानोबस्ती कहा जाता है जैसे एक्जाम्पल की बात करें गाउं हो गए, नगर हो गए, शहर हो गए तो ये सारे मानोबस्तियों के ही उधारण है और अगर इन बस्तियों के स्वरूप की अगर हम बात करें तो ये हमें क्या बताते हैं? ये बताते हैं मानव और परियावरण के सम्मंदों की जानकारी हमें करवाते हैं मानव का अपने परियावरण के साथ सम्मंद के सा है? जिस परकार का इन्वाइरमेंट होगा मानव वहाँ पर उसी परकार के मकान है वो बनाता है और ये भुगोल की एक ब्रांच भी है मानो भुगोल की एक ब्रांच भी है जिसको कहा जाता है अधिवास या आवास भुगोल याने सेटल्मेंट जियोग्रोफी तो हम इस अध्याएं में जो चीजे पढ़ रहे हैं ये अध्याए है आपका मानो भुगोल की जिस साखा में जिस ब्रांच में किया जाता है उसे कहा जाता है अधिवास भुगोल याने सेटल्मेंट जियोग्रोफी तो आप समझ गए आज हम पढ़ने जा रहे हैं मानो भुगोल के बारे में जो स्थाई हो सकती है ऐस्थाई हो सकती है थोड़े टाइम में मोसम के आधार पर कोई रहने की जगए बना ली जाती है तो वो ऐस्थाई हो जाती है तो मकानों का घरों का जो समू है वो बस्ती कहलाता है या आप कह सकते हो स्थाई बसा हुआ जो स्थान है वो बस्ती कहलाता है तो अब हम इस मानो बस्ती का वर्गी करण करें classified करें तो वर्गी करण के कई आधार हो सकते हैं जैसे एक आधार हो सकता है जन संख्या population के आधार पर हम बस्तियों का वर्गी करण कर लें लेकिन देखा गया विश्व के अंदर दुनिया के अंदर अलग-अलग जगे अलग-अलग परकार की पापुलेशन मिलती है बड़ा ही बहुत ज़्यादा वेरियेशन है तो इसलिए मानो बस्तियों के वर्गी करण के अंतरगर जन संख्या के आधार को एक सरव्यापी मापदंड है वो नहीं माना जाता है दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा जिस वर्गी करण के तरीके पर सब लोग सहमत है वो है वैवशाय कारय बि इन्सान वहां के किस परकार की गतीविदिया करते हैं किस परकार के कार्या करते हैं किस परकार के काम व्यविशाय करते हैं इसके आधार पर जो वर्गी करण है वो सबसे ज़्यादा विशो व्यपी है सरो मन्ने है इस आधार पर बात करें तो दो परकार की बस्तियां बन जाती है एक गाउं में रहने वाले अर्थार्थ उनको कहेंगे ग्रामिन बस्तियां और नगरों में शहरों में रहने वाले वो हो जाएगी नगरिय बस्तियां तो वैवशाय के अधार पर काम के अधार पर मानो बस्तियों को कितने भागों में बंटा दो भागों में एक ग्रामिन बस्तियां और दूसरी नगरिय बस्तियां अब आपको एक महत्वपुन अंतर इसमें ध्यान हो कारे के अधार पर है तो ग्रामिन बस्तियां यानि गाउं किसे कहेंगे जहां के लोग प्रात्मिक व्यवशाय से जुड़े हुए होते हैं जहां के लोग ज्यादा प्रात्मिक व्यवशाय करते हैं वो गाउं कहलाते हैं वो ग्रामिन बस्तियां कहलाती है जैसे खेती करना, क्रिशी करना, पशु पालन करना, खनन करना और लकडी काटना, मचली पालन करना ये जो काम हैं ये सारे प्रात्मिक व्यवशाय कहलाते हैं और जहां प्रात्मिक वविशाय, हम पूरे विशों की बात कर रहे हैं, जहां प्रात्मिक वविशाय ज्यादा किये जाते हैं, वो गाम, अर्थार्थ, ग्रामिन बस्तियां कहलाती है, और जहां पर द्वित्यक और त्रित्यक या चतूर्थ, पंचम, ये कार्या जहां पर किय जाते हैं जहां उध्योग जादा है जहां पर परिवेन संचार है जो सेवाई हैं ये कार्या जहां पर किये जाते हैं उन्हें नगर शहर कहते हैं अर्थार्थ उन्हें नगर ये बस्तियां कहा जाता है तो पहला ये डिफरेंस आप अच्छे से ध्यान रखिएगा क्योंकि ज बोष्त बुक में जहां विशो के बारे में बात करेंगे और दूसरा है इंडिया वाली जो बुक है आपकी सेकंड बुक उसके अंतरगल सेम यही चीजें वहाँ होगी लेकिन वहाँ जो वरगी करन ि सब्रेंगों में जाने वहां पर वहां इंडिया का आदारेह भूज यही बिग्रामिन बस्तियां यहाँ हैं नगरिये बस्तियां भी यही हैं तो यही चीजें वहाँ आ जाएगी बस भारतिये उधारण वहाँ पर हमें लेने होंगे तो कारे के आधार पर सरो मन्य वर्गी करण है ये प्रात्मिक ववशाय से जुड़े हुए वो ग्रामिन बस्तियां जहां द्वित्यक, किर्यकलाप, गतिवीदियां कारें से जुड़े होते हैं वो नगरिय बस्तियां कहलाती है एक चीज आप और समझिएगा ये जो सरो मन्य सब जिसको मानते हैं वर्गी करण का आधार देश के अंदर जो प्रादेशिक स्तर पर भी इसमें अंतर पाया जाता है जैसे जो स्विधाएं किसी विक्षित देश के गाउं में मिलती है विक्षित देश के गाउं में जो स्विधा मिलती है हो सकता है वो स्विधा एक ए विक्षित या विकास सेल या अल्प विक्षित देश में वो स्विधाएं ने मिले जैसे एक उधारन से समझे अमेरिका की बात करें, अमेरिका एक विक्षित देश है, अमेरिका के अंदर आपको हर गाउं में पेट्रोल पंप मिल जाएंगे और वहाँ पर जो ये पेट्रोल पंप का जो कारे है वो निम्न श्रेणी का माना जाता है क्योंकि वो ग्रामिन ख्षितरों में जादा होता है, जबकि अगर इसी बात को भारत जैसे एक विकासिल देश में माने तो आपको पेट्रोल पंप मुख्यता कहां मिलेंगे, नगरों में, शहरों में ही मिलेंगे आपको तो भारत में ये थोड़ा अच्छी श्रेणी का करे हो गया, जबकि अमेरिका में ये निम्न श्रेणी का करे हो गया तो ये भी एक आधार बेटता है, भी सही है, भी काम का इसाब देखो वहां पर, कहां पर किस प्रकार का काम होता है उसी अधार पर इन सेटलमेंट्स का वरगी करण है वो होना चाहिए अब हम एक एक करके थोड़ा सा इनको आगे बढ़ ले उसके साथ एक परिभासा आप और देख लीजिएगा प्रिक्षा की द्रस्टी से और वो है उप नगर किसे कहते हैं उप नगर देखे नगर तो आपने समझ लिया और आप आप देखते हूँ जो बड़े बड़े शहर है या कोई भी नगर है तो जब लोग उस नगर के अंदर के जीवन से थोड़ा सा परिशान हो जाते हैं तो वो नगर के बाहर अपना पलाट लेते हैं थोड़ा शामती से जीवन जीना चाते हैं तो एक नगर के बाहर का जो खुला जो शामत एरिया होता है उसको कहा जाता है उप नगर शहर के बाहर रहने का जो स्वच साफ सुत्रा और खुला जो खशेतर होता है उसको उप नगर कहा जाता है तो ये भी आप थोड़ा सा एक नंबर के प्रशन के रूप में इसको भी आप ध्यां रख लेजिएगा अब हम एक के करके टोपिक को आगे बढ़ाते हैं सबसे पहले बात करते हैं हम ग्रामेन बस्तियों की रूरल सेटलमेंट की बात करें अगर बात करें आकरती के अधार पर शेट के अधार पर इसे हम यहां पर दो तरीके से समझ सकते हैं एक तो सहंत बस्ति और दूसरी परकिर्ण बस्ति यहां हमें दो जब हम इंडिया वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां हम इसके चार टाइप पढ़ेंगे अगर प्रिक्षा में आजाए कोई दो परकार कोई तीन परकार तो कोई भी जैसे यहां सहंत हो गया जिसे हम गुच्छित भी कह सकते हैं ये परकिर्ण हो गया एक आंकी जिसको कह सकते हैं इसी परकार जो ये सहेंत या गुचित है एक अर्ध गुचित परकार हो जाता है एक चोथा पल्ली परकार हो जाता है तो इनके बारे में हम सेकंड बुक के अंदर जो चेप्टर है वहाँ पर अच्छे से समझते हैं तो यहा सहत बस्ती देखे इसमें मकान है वो पास पास होते हैं जैसे यहां डाइगराम देखिए हर एक डिपा है वो घर है मकान है तो इसमें जो मकान होते हैं सहत बस्ती में वो पास पास होते हैं तो पास पास रहने वाले लोगों के अंदर आपको पता है आपसी भाईचारा यानि सैयोग की भावना है वो अधिक होती है ये इनकी विसेस्ता ही भी होगी सहंत बस्ती किसे कहेंगे जहां पर मकान है जिस बस्ती में मकान पास पास बने होती है वो सहंत बस्ती होती है और यहां के लोगों में सहयोग की भावना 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 अधिक होती है और ज्यादा तर ये लोग जो होते हैं पास पास जो रह रहे हैं मकान मना के इनका काम धंदा भी लगबग आपको एक समान मिलेगा एक मॉल्लय में जाओगे तो आपको एक जैसे ही मिल जाएंगे और ज्यादा तर सहत बस्तियां कहाँ पर है यह आपको दुनिया में मिलेगी नदियों के किनारे क्योंकि पानी की सुद़ा असानी से मिल जाए या जो उपजाओ मेदानी भाग है जहां असानी से क्रिशी की जा सकती है तो नदियों के किनारे और उपजाओ मेदानों में आपको सहत बसती है वो मिलेगी अब बात कर लिए परकिर्ण, परकिर्ण का मतलब होता बिखरी हुई, दूर दूर जो होती है तो किसे कहेंगे वो बस्तियां जिसमें मकान दूर दूर होते हैं पास पास है तो सहत बस्ती दूर दूर है तो परकिर्ण बस्ती स्केटर्ड बिखरी हुई होती है और ये खेतों के दुआरा एक दूसरे से अलग होती है यानि आप यहां डाइग्राम में देखिए हर एक जो यह बड़ा ब्लू कलर में जो डिबा है यह खेत है तो हर आदमी अपने खेत में अपनी एक धानी बना लेता है अपना मकान बना लेता है तो यह अपना खेत फिर यह दूसरे का खेत आ गया उसने अपने खेत में अपने इलाके में एक साइड में डानी मना ली फिर तीसरा खेत आ गया तो उसने अपने खेत में डानी मना ली इसी परकार जो खेत अपना खेत के एक साइड में कहीं भी मकान बना लेता है तो ये जो बस्तियां होती है ये परकिरन बस्ति कहलाती है एकांग की बस्ति होगी जो किसके द्वारा अलग लग है खेतों के द्वारा अपना खेत छोड़कर फिर दूसरे का खेत स्टार्ट हो जाएगा तो वो अपना मकान धानी है वो बना लेता है तो इन में क्या है इन सह अपने गिर्जागर गुर्दवारा जो भी इनका पूजास्ताल है वहाँ पर जब ये जाते हैं तो ये वो जगह जहां पर ये बस्तियां है वो एक दूसरे को जोडती है तो वहाँ पर अच्छा इनमे आपसी प्रेम भाईचारा है वो देखने को मिल सकता है आपको तो बजार पूजास्ताल इनको अपस में जोडने का एक बहुत अच्छा माद्यम हो गया बजार जाएंगे और भाई साब कैसे हो क्या है तो कहीं ने कहीं अपस में मेल मिला भी हो जाएगा जरूरत में अगर जानकारी हो जाएगी तो कभी जरूरत पढ़ती है तो काम भी आ जाते हैं तो ये था ग्रामिन बस्तियों के दो परकार सहंत बस्ती और परकिरन पास पास तो सहंत दूर दूर अपने अपने खेतों में ढानी बणा कर बेटे हैं तो वो क्या होगे परकिरन है बस्ती वो कहलाती है तो ये तो हो गई ग्रामिन बस्तियां कौन सी जहां पर प्रात्मी काम होते हैं खेती है पसु पालन है खनन का जो काम है मतशे पालन मचली पालन का जो काम पसु चारण ये सारे दो परकार से हमने इसको समझ लिए अब हम नगरिय बस्तियों की जहां बात की जहां पर लोग डूते तरी ते जो सेवाएं वाले जो काम हैं वो ज़्यादा करते हैं उ आपनी जो विसेस्ताई हैं वो देखने को मिलती है लेकिन फिर भी अगर हम मोटा मोटा देखें अगर आप भारत वाला भी अगर आप समझ लेते हो तो बोर्ड प्रिक्षा की दरस्टी से भी इंपोर्टेंट हो जाएगा और यहां आपके टोपिक है वो क्लियर भी हो तो यहां नगरिय बस्तियों का अधार है वो इंडिया को लेकर समझ लेते हैं तो 1921 में की भारतिये जणगंड़ना के अनुसार नगरिय बस्ति की परिभासा के अंदर क्या अधार रखे गए हैं जिने हम विसेस्ताई कहते हैं चाहिए नगरिय बस्ति की भारत के अनुसार परिबासा पूछ ले ची विशेस्थाइं पूछ ले तो इसमें च्यार चीजें आती है तो कैब भारत के अंदर नगर किसे कहेंगे एक ध्यारे किएगा जहां की जन संख्या नियूनतम 5000 हो कम से कम 5000 तो इसका मतलो 5000 या 5000 से अधिक जो जन संख्या होती है तो उसे भारत में नगर माना जाता है लेकिन इसके साथ साथ एक सर्थ और है भारत के अंदर वो है जन संख्या के घनतव की डैंसिटी की वो अणिची चार सु वैक्ती परति वर किलोमेटर तो भारत में नगर किसे कहेंगे जहां कम से कम जन संख्या 5000 हो और जहां का जन घनतव है वो 400 वेक्ती परती वरक किलोमेटर हो तो ये जन संख्या के आकार के दोनों भारत में नगर की स्थापना में जन संख्या आकार अर्थार कितनी जन संख्या और कितना जन घनतव है इन दोनों को आधार है वो रखा जाता है इसके भारत के अलावा 30,000 लोग कम से कम होने चाहिए, तब नगर की श्रेणी में वो जो इलाका है वो आता है, और वहीं अगर डेनमारक, स्वीडन, फिल्लेंड की अगर बात करें, वहां सिर्फ 250, 250 लोगों के उपर ही वहां नगर का दर्जा है, वहां मिल जाता है, कनाडा में 1000 लोगों का हिसाब क कि आतार का कोई अधार ही नहीं है, का नहीं जी हम जन सेंग्या का इसाब किताब नहीं रखेंगे, तो वहां क्या अधार रहता है, वहां जहां पर भी उनकी कोई राजधानी है, जो भी जहां पर पर सासन का काम जहां पर होता है, उन्हें वो नगर कह देते हैं, तो आप सम व्वशाय की बात करें तो भारत के अंदर 25 पर्तिशत 75 परसेंट जो पुरुश शर्मीक है वो गेर क्रिशी कारियों में याने क्रिशी के अलावा अर्थार्थ प्रात्मिक व्वशाय के अलावा द्वित्य तुरित्य चतूर तक पंचम कारियों से जुड़े हुए होनी चाह देश है जहां पर 50% की सर्थ है जिए 50% लोग गेर क्रिशी करे हैं वो करें जिबकि इंडिया में अपने पिछेतर परतिशत की बात है इसी परकार परसासनिक ढहंचे की अगर बात करें एड्मिनिस्टेशन की अगर बात करें तो अगर यहां पर कोई नगर पालिका का जो है या कोई चावनी बोर्ड है या कोई अधी सूचित नगरी एक्षेतर समीती है तो वो नगर के अंदर शामिल रहते हैं तो इसका मतलब कम से कम 5,000 लोग हो चार सुवेक्ती परतिवरे किलोमेटर जन गनतव हो और वहां पर 55% से ज्यादा या 55% पुरू से वो गेर क्रिश भारत में नगर की संग्याद दी जाती है तो भारत में नगर की परिवासा लिखें तब भी चारों बात आएं विसेस्ताइं लिखें तो हम एक, दो, तीन, चार करके इस परकार से विसेस्ताइं लिख सकते हैं तो अब आप समझ गए होंगे भी दुनिया के अंदर भारत का तो समझाईए इससे आप ये समझाईएगा दुनिया में जहां कहीं भी नगर की स्थापना की बात आती है तो उसका अधार जन संख्या का आकार हो सकता है वहां का वैवशाय वहां का परसासन हो सकता है और इसके साथ साथ दुनिया के अंदर स्थीती की भी पोजिशन भी इलाका है वो कैसा है ये भी नगरों की स्थापना में महत्वपूल रोल अदा कर सकता है जैसे जहां पर खनीज ज़्यादा मिलते हैं तो वहां उनके आसपास खनीज प्राप्ति स्थानों के पास हम फैक्टरियां लगा देते हैं उद्योगों की स्थापना कर देते हैं तो अगर लोग ज़्यादा गूमने के लिए आते हैं, कोई प्रेटन स्थला है, तो वो प्रेटन अगर की द्रस्टी से, कोई पढ़ाई की द्रस्टी से अगर पापूलेशन कहीं ज़्यादा बढ़ जाती है, तो वो शिक्षा नगरी के रूप में जाने जाते हैं, इसी परकार वेपार के उदेशे से, जो समुद्री पतन बंदरगाए है, अगर वहां पर ड्वेल्प्मेंट अच्छा हो जाता है, तो वो समुद्री पतन, जो पतन नगर है, वो कहला दिये जाते हैं, तो नगरों की स्थापना में, दुनिया में स्थिति का भी रोल है, वो रहता है, ज तो ये आज की क्लास में हमने ये जो चीजे हमने समझी है, ये बोर्ड प्रिक्षा की दृष्टी से भी बहुत महतोपूर्ण है, तो अच्छे से आप इनको जानियेगा, और अब आगे हम पढ़ेंगे, अब ग्रामिन बस्तियों को लेकर ही हम आगे बढ़ेंगे, या हमने इस थापना को प्रभावित करने वाले जो कारक हैं, वो कौन से हैं, तो आप इनको अच्छे से अपनी कोपी में नोट कीजिएगा, मनन कीजिएगा